इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे जो Cgvyapam के द्वारा PAT 2019 में जो क्वेश्चन पेपर आया था उसका जो आधा क्वेश्चन मैं फर्स्ट पार्ट में डिस्कस कर दिया हूँ। अगर नहीं देखे तो प्लीज़ जाके देख ले, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये सेकंड पार्ट है, जो बचा क्वेश्चन था आज इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा पुष्पी वृक्ष है, मतलब कि फ्लावरिंग ट्री इसमें से कौन सा है। तो ऑप्शन दिया है पहले कचनार, दूसरा बोटल ब्रुश, तीसरा चंपा और चौथा ऑल ऑफ दिस। तो यहाँ पे आप फोटो के साथ समझ सकते हैं, ये कचनार का फोटो है, ये बॉटल ब्रुश का फोटो है, ये चंपा का फोटो है। तो तीनों ही फ्लावर ट्री लग रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस, मतलब उपरोक्त सभी, ये तीनों ही फ्लावरिंग ट्री है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में मूली की कौन सी किस्म है, मतलब कि कौन सी वैरायटी इसमें से है। तो मूली की कौन सी वैरायटी है, तो पूसा चेतकी जो है ये मूली की वैरायटी है, बाकी जो है मूली की वैरायटी नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पूसा चेतकी। यहाँ से आप फोटो से देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुकंदर यानी कि बीट रूट की डिब्बाबंदी की जाती है, कौन सी डिब्बा में इसको डिब्बाबंदी की जाती है ना, इसको बोलते हैं कैन, और कैन में भरना को कैनिंग बोलते हैं। तो इसको जो है चुकंदर को एसिड रेसिस्टेंट कैन में ही डिब्बाबंदी किया जाता है। क्यों किया जाता है, क्योंकि इसमें एसिड कंटेंट पाया जाता है। जो फ्रूट में एसिड कंटेंट पाया जाता है उसे एसिड रेसिस्टेंट कैन में भरा जाता है, उसको कैनिंग किया जाता है। और जिस फ्रूट में सल्फर कंटेंट पाया जाता है उसे सल्फर रेसिस्टेंट कैन में भरा जाता है, उसको कैनिंग किया जाता है, ठीक है। तो दोनों याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन है, सब्जी नर्सरी में लगने वाली मुख्य बीमारी कौन सी है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन जो है रिपीट हो चुका है सेम टू सेम, है ना। तो सब्जी में, सब्जी नर्सरी में लगने वाली सबसे मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट डिजीज कौन सा है, डंपिंग अप। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हैं कि बीच में पूरा जो नर्सरी खाली पड़ चुका है, ठीक है, क्योंकि इसमें जो पौधे आधा से अधिक पौधे जो मर जाते हैं। इसमें जो है कुछ ऐसे टाइप से सिम्टम दिखते हैं, जो इसके जो जो तना होता है वो पूरा गलने लगता है, पूरा सड़ने लगता है, ठीक है, और पौधे अल्टीमेटली डेड हो जाता है। तो ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट डिजीज़ है, कौन से स्टेज में, नर्सरी स्टेज में। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, फार्मर को किसान क्रेडिट कार्ड किस प्रकार के लोन देता है, ठीक है। तो फार्मर को देखिए, फार्मर जो है बैंक के पास जाता है तो कौन सा लोन के लिए, मर्सिडीज खरीदने के लिए तो जाएगा नहीं कि हमको मर्सिडीज खरीदना है लोन दे दीजिए, वो जाएगा बेचारा खाद बीज खरीदने के लिए, जो उसका जो ज़मीन में जो यूज करेगा वो उसी के लिए वो लोन लेगा। तो जनरली जो है किसान क्रेडिट कार्ड के थ्रू वो शॉर्ट टर्म लोन मिलता है उसको, शॉर्ट टर्म लोन उन्होंने लेते हैं, ठीक है। और वो छः महीना फसल के बाद, फसल कटने के बाद वो फिर से वो चुका देता है लोन को। तो ये इसका आंसर हो जाएगा शॉर्ट टर्म लोन, ठीक है। उसके बाद है अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रीष्मकालीन वार्षिक पौधा है, ठीक है, मतलब कि समर जो गर्मी के समय में उगता है और एनुअल एक साल में खत्म हो जाता है। तो इसका ऑप्शन है पोर्टुलाका एंड कोचिया, दूसरा है कोस्मोस एंड सनफ्लावर, तीसरा दिया है बोथ ए एंड बी, मतलब ये दोनों ऑप्शन सही है, और चौथा है डेजी एंड डहलिया। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा ना वो सी होगा। क्यों? क्योंकि ये चारों जो है जो फ्लावर है ये वार्षिक और ग्रीष्मकालीन पौधा है, ठीक है। तो इसका सी नंबर जो है सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा आम को प्रोपागेशन किया जाता है। आम का प्रोपागेशन का मतलब है कि नया पौधा किस विधि के द्वारा हम तैयार करते हैं। तो आम में, तो आम में जो है जो वैज्ञानिक विधि है उसे हम ग्राफ्टिंग कहते हैं, ठीक है। तो ग्राफ्टिंग के थ्रू जो है मोस्टली नया न्यू प्लांट जो है आम में तैयार किया जाता है। देखिए ग्राफ्टिंग में कैसे किया जाता है, ग्राफ्टिंग में एक सयान का सिलेक्शन करते हैं। सयान का मतलब कि ये जैसे बड़ा पेड़ हो गया, बड़ा पेड़ से एक ठो छोटा एक, एक ठो डाली लेते हैं, ठीक है, उसको डाली को हम सिलेक्ट कर लेते हैं, सिलेक्ट करके उसके पत्ती को हम निकाल देते हैं, उसको फिर 15 सेंटीमीटर लंबाई से हम काट लेते हैं। यहाँ पे फोटो में देख सकते हैं, काट के फिर जो छोटा पौधा है आपके जो मूल वृंत जिसको रूट स्टॉक बोलते हैं उसमें भी एक चीरा लगाते हैं वी आकार के, ठीक है। तो वी आकार के चीरा लगा के इस जो सयान आप वहाँ से काट के लाए हो फिर उस सयान को इसमें सेट कर देते हैं। सेट करके इसको बढ़िया से पॉलीथीन से बांध देते हैं। बांधने के बाद कुछ दिन के बाद देखते हैं तो ये आपस में जुड़ जाता है, सयान और रूट स्टॉक आपस में जुड़ जाता है, उसका कैम्बियम है वो आपस में जुड़ जाता है और नया पौधा तैयार कर देते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आम में नया पौधा तैयार किया जाता है। और इसमें ध्यान रखिएगा कि इसमें किसका गुण आएगा, जिस पौधे से आप ये डाली को लिए हैं उसी का गुण जो है ये नया पौधे में आ जाएगा, ठीक है। आप अगर यहाँ से दशहरी के डाली को लिए है तो ये जो है नया पौधा बनेगा, ये दशहरी इसमें फल लगेगा, ठीक है। अगर बम्बई लिए है तो बम्बई बनेगा। तो जिस वैरायटी का डाली का यूज कर रहे हैं उसी वैरायटी का ये नया पौधा तैयार होगा, ठीक है। इसका ऑप्शन जो है बी करेक्ट आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहे हैं ग्राफ्टिंग एक तकनीक है जिसमें निम्नलिखित आपस में जोड़ते हैं। तो पहले ही स्लाइड में हम लोग देख चुके हैं। तो ग्राफ्टिंग में क्या हो रहा है, उसमें जो शाखा है, ठीक है, सयान है, सयान और रूट स्टॉक जो है आपस में जुड़ते हैं। ये ऊपर वाला भाग को क्या बोलते हैं, ऊपर वाला जो डाली दूसरे बड़े पौधे से लाए हैं उसको क्या बोलते हैं, सयान बोलते हैं। और नीचे जो है ये आपका रूट स्टॉक है, ठीक है। तो इसको आप किस में जोड़ते हो, इसमें जो है रूट स्टॉक में इसमें आप सेट करते हो। सेट करके इसमें पॉलीथीन से बांध दिए, बांधने के बाद कुछ दिनों के बाद दिखता है कि वो आपस में जुड़ गया है। तो ये आपस में जो है सायन और रूट स्टॉक जो है आपस में जुड़ता है। तो ये नंबर जो है सही हो जाएगा, सायन और रूट स्टॉक आपस में जुड़ते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंजीनियर की चेन की लंबाई होती है, ठीक है, जो एक इंजीनियर चेन होती है उसकी कितनी लंबाई होती है, तो ये आप फोटो में देख सकते हैं, ये इंजीनियर चेन है, इसमें ये छोटा छोटा ये कड़ी नजर आ रहा है, ठीक है, ये छोटा छोटा जो है लोहे दिख रहा है ये कड़ी है, और ये टोटल इसकी लंबाई देखा जाए तो ये सौ फीट है। इंजीनियरिंग चेन की लंबाई टोटल सौ फीट होती है, इसमें सौ कड़ी भी होती है और एक एक कड़ी की लंबाई कितनी हो जाएगी तो एक एक फीट, ठीक है। तो इंजीनियर चेन की लंबाई कितना हो जाएगा सौ फीट, इसका ए नंबर का ऑप्शन जो है सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि उद्यानिकी फसलों में वनस्पतिक प्रावधान में जड़ उत्पत्ति के लिए कौन सा हार्मोन सहायक है। मतलब कि जब हम वनस्पतिक रूप से प्रावधान करते हैं, नया पौधा तैयार करते हैं, तो उसमें कौन सा हार्मोन हम डालें ताकि इसमें से जड़ बहुत अच्छा तरीके से निकले, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये गुटी विधि से आप नया पौधा तैयार कर रहे हैं, ठीक है। गुटी विधि कुछ ऐसे किया जाता है, ठीक है, इसको ईयर लेयरिंग विधि भी कहते हैं। तो इसमें जो है आईबीए, ठीक है, इंडोल ब्यूटारिक एसिड का उपयोग हम करते हैं ताकि इसमें से जो जड़ निकले ये बहुत अच्छी तरीके से निकले और नया पौधा आसानी से हमें मिल जाए, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर, जिससे इसका सही आंसर हो जाएगा आईबीए, इंडोल ब्यूटारिक एसिड, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, भारत में फल वृक्ष। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, भारत में फल वृक्ष की रोपाई के लिए उत्तम उपयुक्त समय कौन सा है, ठीक है। तो भारत में फल वृक्ष को अधिकतर जो है जून से अगस्त में ही लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि ये बारिश का सीजन होता है, तो इस टाइम जो है पानी की दिक्कत नहीं होती है, पौधा जो आसानी से इस्टेब्लिश्ड हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए इसको जून से अगस्त के बीच में लगाना चाहिए। तो सही जो है ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा भारत के अंदर सहकारी विपणन के क्षेत्र में सबसे आगे? सहकारी विपणन का मतलब कॉर्पोरेटिव मार्केटिंग, तो इसके क्षेत्र में सबसे आगे जो है नाफेड है, ठीक है। नाफेड यहाँ पे देख सकते हैं, national agriculture cooperative marketing federation of Indian limited, ठीक है। इसका फुल फॉर्म है नाफेड जो है सबसे इस मामले में सबसे आगे है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन है बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, तो केचप में टीएसएस की मात्रा, देखिए टीएसएस का मतलब इसका फुल फॉर्म है टोटल टोटल सॉल्युबल सॉलिड, ठीक है। तो टोटल सॉल्युबल सॉलिड मतलब कि टोटल ठोस कितना परसेंट आता है, जो ये केचप है, केचप में टोटल ठोस कितना परसेंट पाया जाता है, तो 28 से 30 परसेंट इसमें टोटल ठोस पाया जाता है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इसको आप लोग याद करके रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक चेन में कितना मीटर होता है, मतलब कि ये इनडायरेक्टली पूछ रहे हैं कि एक मीटर चेन में कितना लंबाई होता है, ठीक है। तो एक मीटर चेन की लंबाई होता है 20 मीटर, आप इसको 20 मीटर के से याद कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका ये नंबर जो है ये सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, तो निम्नलिखित में कौन सा पौधा का प्रसारण हार्डवुड कटिंग से किया जाता है। हार्डवुड कटिंग का मतलब क्या है कि जो सख्त तना को कलम करके नया शाखा उत्पन्न करते हैं उसे हार्डवुड कटिंग कहते हैं। तो ये तीनों में किया जाता है, अंगूर में भी करते हैं, गुलाब में भी करते हैं, अनार में भी करते हैं। तो ये इसका ऑप्शन जो है डी सही हो जाएगा, इसका उपरोक्त सही है, सही आंसर है, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि उत्पादन के सबसे मान्य नियम कौन सा है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार रिपीट हो चुका है क्वेश्चन। इसका मतलब क्या है कि कृषि उत्पादन में सबसे मान्य नियम कौन सा, तो लॉ ऑफ डिमिनाइजिंग रिटर्न सबसे मान्य माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि ये लॉ जो है हमको बताता है कि एक अच्छा उत्पादन लेने के लिए कितना इनपुट को हम यूज करें, है ना, कितना हम इनपुट को यूज करके हम एक अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। तो ये लॉ हमको ये बताता है, इसलिए इस लॉ को कृषि उत्पादन में सबसे मान्य लॉ माना जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न, मतलब कि बी आंसर जो है सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोमोलॉजी उद्यान विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत निम्नलिखित में किसका अध्ययन तथा खेती से संबंधित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत इजी क्वेश्चन है, ये फल से होगा क्योंकि फल विज्ञान को हम क्या बोलते हैं? पोमोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। ये हॉर्टिकल्चर की एक ब्रांच है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अमरूद के डिब्बाबंदी के लिए ए टू पॉइंट फाइव डिब्बों के लिए कितने समय का प्रोसेसिंग की आवश्यकता होती है? प्रोसेसिंग मतलब कि उसको आ, मतलब कि ताप देके उसको प्रोसेसिंग करते हैं, ठीक है, उसको हीट देके उसको प्रोसेसिंग करते हैं। तो 25 मिनट के लिए इसको प्रोसेसिंग के कार्य इसमें किया जाता है। तो इसका डी आंसर जो है सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, डिहाइड्रेशन प्रक्रिया में नाम बताइए जिसमें उत्पाद को कम ताप तथा कम दाब पर रखा जा सके, उच्च क्रिया द्वारा नमी को बर्फ के द्वारा निकाल देते हैं। देखिए डिहाइड्रेशन का मतलब क्या है पहले ये समझिए। तो डिहाइड्रेशन का मतलब है कि पानी को निकालना, जो आप प्रोडक्ट जो आप प्रिजर्व कर रहे हो, ठीक है, उसको जो रखोगे तो उसमें से अगर पानी निकाल दोगे तो बहुत ज़्यादा देर तक आप वो सुरक्षित रहेगा, ठीक है। तो इसका आंसर जो है फ्रीज ड्राइंग होगा। देखिए यहाँ पे फोटो से समझ सकते हैं फ्रीज ड्राइंग में क्या होता है कि इसमें से जो नमी रहता है, ये नमी जो है ये बाहर निकाल दिया जाता है। डिहाइड्रेशन का मतलब वही है कि इससे नमी से, इसमें से जो नमी है उसको बाहर निकालना है, तो नमी जो है बर्फ के द्वारा बाहर निकालते हैं, ठीक है, ये बर्फ के रूप में बाहर निकालते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो ये बहुत लंबे समय तक सुरक्षित रख रख सकते हैं, ठीक है। और इसमें जो है कम ताप और कम दाब भी रहता है, इसका जो है टेम्परेचर और प्रेशर भी बहुत लो रहता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Freeze drying. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, निम्नलिखित में से किस सब्जी फसल की एशियन तथा यूरोपियन किस्में होती है, ठीक है। तो देखिए ये तीनों में से किसी का नहीं होता है, ठीक है, एशियन यूरोपियन किस्में इनका नहीं होता है, तो इसका इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, इसका सही आंसर डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, नींबू की पौधे संख्या प्रति हेक्टेयर बताइए यदि स्क्वायर सिस्टम में छः इंटू छः मीटर की दूरी पर लगाया गया हो, ठीक है। तो इसके इसके लिए भी मैं एक वीडियो बना दिया हूँ, उसमें मैं डिटेल में डिस्कशन किया हूँ, अगर नहीं देखे तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ और ऊपर जो आई बटन आ रहा है उसमें भी लिंक दिया है, ठीक है। तो वहाँ से जाके आप इसमें डिटेल में आप इस वीडियो को देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि एक हेक्टेयर में आप अगर लगाओगे तो उसका जो स्पेसिंग से आप पौधे संख्या की गणना कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि इसको कैसे निकालते हैं।
सपोज मान के चलिए कि आपके पास एक हेक्टेयर ज़मीन है, उसमें जो है छः इंटू छः के दूरी में आप पौधे को लगा रहे हो, ठीक है, कतार से कतार और पौधे से पौधे की दूरी, तो उसको एक सिंपली एक फार्मूला याद रखना है, area divided spacing into hundred, ठीक है। तो इस फार्मूला से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो। तो एरिया मतलब क्या है कि एक हेक्टेयर एक हेक्टेयर को मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, तो एक हेक्टेयर बराबर दस मीटर दस हज़ार मीटर स्क्वायर होता है। डिवाइडेड स्पेसिंग क्या है, छः इंटू छः मतलब कि छत्तीस मीटर स्क्वायर इंटू हंड्रेड हो जाए। तो इसको कैलकुलेट करने से कितना आएगा, ये दो सौ सतहत्तर मतलब two seven seven plants per hectare आएगा, ठीक है। तो इसका सी नंबर जो है सही हो जाएगा। इस इसके बारे में अगर डिटेल में जानकारी चाहिए तो आई बटन में जाइए, वहाँ से लिंक में क्लिक कीजिए और पूरा वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक फार्म की एसेट क्या है। देखिए एसेट और लाइबिलिटीज ये दो टर्म होता है। तो एसेट्स का मतलब क्या है, अगर सिंपली इसको देखा जाए तो जो चीज़ आपके जेब में पैसा डालती है, है ना, जिससे आपको पैसा मिलती है उसको आप एसेट बोलते हैं, ठीक है, उसको आप एसेट, उसको एसेट बोलते हैं। और जो आपके जेब से पैसा निकलवाती है उसको लाइबिलिटीज बोलते हैं, सिंपल भाषा में। तो ये एक फार्म के एसेट क्या हो जाएगा, ये किसान के पास जो भी कुछ है उसका जो खुद का है, जो जिस पे अधिकार उसका खुद का है, उसको क्या बोलते हैं, एसेट्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक फार्म, एक किसान के पास जो कुछ है वो उसका एसेट्स हो, हो जाएगा, ठीक है। तो इसका ये नंबर जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊंचाई ऑर्नामेंटल झाड़ी नहीं है। मतलब कि इसमें इनडायरेक्टली क्या पूछ रहा है कि कौन सा बौना झाड़ी है, ठीक है। तो बौना झाड़ी एकलीफा है, यहाँ पे देख सकते हैं, इसी का हाइट बस छोटा है, बाकी सबका हाइट जो है लंबा होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, एकलीफा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, फार्म इन्वेंट्री बनाने के लिए उचित समय क्या है। फार्म इन्वेंट्री का मतलब है लाभ और हानि की सूची बनाना, ठीक है। फार्म इन्वेंट्री का मतलब कितना हमें खर्चा होगा, कितना लाभ होगा, ठीक है। तो उसका सूची कब बनाते हैं, तो किसान कृषि वर्ष के आरंभ में, जब कृषि वर्ष हम चालू करते हैं, ठीक है, चालू होता है, उससे पहले ही हम ये जो है लिस्ट हम बना लेते हैं कि इतना हमें खर्च करना पड़ेगा और इतना लाभ होगा, ठीक है। तो इसका ये नंबर जो है सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेक्टिन परीक्षण में उपयोग किया जाता है। तो पेक्टिन परीक्षण में ये तीनों ही मेथड से हम पेक्टिन परीक्षण कर सकते हैं। कितना परसेंट पेक्टिन है किसी फल में उसका हम यू निकाल सकते हैं, तो ये तीनों ही मेथड से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। इसके लिए भी एक डिटेल में वीडियो बना बना दिया गया है, वो भी आप ऊपर जो आई बटन में लिंक आ रहा है उसके थ्रू आप जा सकते हैं, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दिया है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, तो फार्म रिकॉर्ड का लाभ क्या है। तो फार्म रिकॉर्ड से क्या लाभ होता है, तो फार्म रिकॉर्ड में उपरोक्त सभी लाभ होता है। इसमें जितना भी दिया है, अधिक आय का साधन, निदान और योजना के लिए आधार, स्वयं के आकलन हेतु, तो तीनों ही फार्म रिकॉर्ड का लाभ में शामिल होता है, ठीक है। फार्म रिकॉर्ड से ये तीनों प्रकार के लाभ मिलता है, इसीलिए उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्मेंटेशन के समय किन पदार्थों का निर्माण होता है? तो फर्मेंटेशन जब किण्वित होता है, जब बैक्टीरिया के द्वारा किण्वित होता है तो उस टाइम अल्कोहल, एसिटिक एसिड और लैक्टिक एसिड का निर्माण होता है, ठीक है। तो इसका सी नंबर जो है सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पपीता के डिब्बा बिंदु हेतु पपीता, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पपीता की डिब्बाबंदी हेतु उपयोग किया जाता है, क्या उपयोग किया जाता है पपीता की डिब्बाबंदी हेतु? शुगर और सिट्रिक एसिड, ठीक है। शुगर की 40 से 45% और सिट्रिक एसिड की 0.3 से 0.5% यूज किया जाता है इसके डिब्बाबंदी के लिए, ठीक है, कैनिंग के लिए। तो इसका बी नंबर जो है सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैक्स का फुल फॉर्म क्या है? पैक्स का मतलब होता है प्राइमरी एग्रीकल्चरल कोऑपरेटिव सोसाइटी, ठीक है। तो पैक्स का फुल फॉर्म क्या है? प्राइमरी एग्रीकल्चरल कोऑपरेटिव सोसाइटी। तो इसका ये नंबर जो है सही हो जाए, बाकी जो है ये गलत है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सब्जियों के डिब्बाबंदी के लिए 2% कैल्शियम क्लोराइड का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि ताकि सब्जी थोड़ा सा हार्ड हो, ठीक है, उसमें थोड़ा सा कठोरपन आए। तो इसमें जो बी नंबर दिया है ये सही हो जाएगा, सब्जियों को कठोर करने के लिए 2% कैल्शियम क्लोराइड का यूज करते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट या लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा टोपियरी के लिए उपयुक्त है? ठीक है, तो ये टोपियरी के लिए तीनों ही उपयुक्त है। इसमें देखिए व्यापम में ये गलत दिया था, यहाँ पे इनमें से कोई नहीं दिया था, डी नंबर में इनमें से कोई नहीं दिया था, जो कि वो गलत आंसर था, ठीक है। तो इसका क्या होगा, उपरोक्त सभी होगा, क्योंकि तीनों में ही टोपियरी होता है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल में नया आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों से शेयर कर लीजिए।